Welcome back again हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लाए हैं आपके लिए MCSL 217 का क्वेश्चन पेपर, ठीक है। ये लास्ट ईयर का ही क्वेश्चन पेपर है। तो MCSL 217 जो आपका सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का जो सब्जेक्ट है, उस सब्जेक्ट के अंदर किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि ये लैब का पेपर आपको पता ही है, इससे पहले भी हमने एक लैब का सेट आपके साथ शेयर करा था, ठीक है। सेम उसी तरीके से ये भी एक ओवरव्यू video है जस्ट, ठीक है। अगर आपको उसका सोल्यूशन चाहिए, ठीक है, तो आप कमेंट करिए, ठीक है, आपको उसका सोल्यूशन की भी video मिलेगी, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल पेपर होता है, कुछ भी नहीं है, बहुत ही ईजी पेपर है, ठीक है। जैसे लिखा write a program in C language for addition of two matrix, दो मैट्रिक्स है उनकी एडिशन करवानी, सी लैंग्वेज में प्रोग्राम लिखना है, सिंपल है, कुछ भी नहीं है, ठीक है। साथ में आपको क्या बोल देंगे, आपको बोल देंगे कि उसके टेस्ट केसेस बनाओ। टेस्ट केसेस क्या होते हैं बेसिकली, क्या इनपुट डालने पे क्या एक्सपेक्टेड आउटपुट होगा, अगर आउटपुट एक्सपेक्टेड आउटपुट से मैच करता है तो उसका मतलब आपका क्या होगा, टेस्ट केस पास हो जाएगा। अगर मैच नहीं करता है तो टेस्ट केस फेल हो जाएगा। तो ये कुछ टेस्ट केसेस होते हैं, आपको बनाने पड़ते हैं। तो ये आपके 20-20 मार्क्स के दो क्वेश्चन आएंगे, प्लस 10 मार्क का आपका एक वाइवा आएगा, ठीक है, 10 मार्क का एक वाइवा आएगा। और 10 मार्क के वाइवे में आपसे यही पूछा जाएगा, बेसिक बेसिक जो चीज़ें, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग लैब आप पढ़ लेना एक बार, मॉड्यूल भी पढ़ लेना, आपसे बेसिक बेसिक चीज़ें पूछी जाएगी। सी लैंग्वेज तो आपने आती होगी, ठीक है, आपने पढ़ी होगी, बीसीए में भी पढ़ी होगी आपने। तो सिंपल सा आपको प्रोग्राम बनाया जाएगा। अब जैसे ये प्रोग्राम पूछ लिया आपसे कि आपका एडिशन ऑफ टू मैट्रिक्स क्या है, ठीक है, या फिर आपसे पूछ लेंगे कि किसी मान लो मैट्रिक्स का या फिर किसी मैट्रिक्स का क्रॉस प्रोडक्ट निकालो, क्रॉस प्रोडक्ट निकाल लेंगे आपसे मैट्रिक्स का, या फिर आपसे पूछा जाएगा कि आप फैक्टोरियल निकाल के दिखाओ किसी नंबर का, फिर उसके टेस्ट केसेस बनाओ। तो ये कुछ चीज़ें आपसे पूछी जा सकती है, ठीक है। अब कुछ बच्चों को मतलब क्वेश्चन है कि आपने क्वेश्चन पेपर कहाँ से लिया। भाई देखो, मैं खुद तो क्वेश्चन पेपर बनाता नहीं बिल्कुल भी, तो मैंने जो लास्ट क्वेश्चन पेपर डालता वो भी मैंने नहीं बनाया था, क्योंकि वो सारे पेपर मेरे को ignou की ऑफिशियल वेबसाइट से ही मिलते हैं, ठीक है। आपको मैं वेबसाइट का लिंक दे दूंगा ignou का, आपको पता ही होगा। ये देखो, जैसे एक ये लिंक है, इसमें आपको मान लो ये क्वेश्चन पेपर है, सेट 2 है, तो आपको पता चल रहा है जून 2023 का है, है ना, जून 2023 का सेट 2 है ये MCSL 217। तो देखो अगर आप इसको ओपन करोगे तो ये कुछ ऐसे दिखेगा। तो ये देखो ignou के ऑफिशियल वेबसाइट पे सेम पेपर है, ठीक है, एडिशन ऑफ टू मैट्रिक्स। अब देखो कई बच्चों को ये प्रॉब्लम होती है कि बाकी के क्वेश्चन पेपर कहाँ से लाए, क्योंकि ये तो सिर्फ सेट 2 है, सेट 3 4 कहाँ से आएगा। देखो सिंपल सा क्या करना है, जो यूआरएल है आपका यूआरएल बार, उसके अंदर 2 की जगह आप 1 लिख दोगे और एंटर करोगे तो ये देखना ये आपका सेट नंबर वन खुल जाएगा, ठीक है। देखो ignou ने क्या कर रखा है, अपनी डायरेक्टरी में ना हर चीज़ को मतलब एडजस्ट कर रखा है इस तरीके से कि आप यूआरएल में थोड़ा सा चेंज करो और प्रॉपर फॉर्मेट तरीके से आपको वो चीज़ मिल जाएगी, ठीक है। जैसे 217 का सेट वन मिल गया हमें, ठीक है। अब हमें क्या करना है, देखो इसमें क्या कर, लिखा है, ठीक है, write a program that is correct but not good quality, justify answer. आपको एक प्रोग्राम लिखना है, उसको पहले ऐसे लिख देना कि बहुत सारे वेरिएबल बन गए, बहुत सारे लूपिंग चल रही है। उसके बाद उसको प्रोग्राम को क्या करना है, एक ऑप्टिमाइज वे में लिखना जिसमें कम लूपिंग चले और कम जल्दी आपका आउटपुट आ जाए, ठीक है। फिर code quality, number of line count कर लेना, कॉम्प्लेक्सिटी दिखा देना कि कितने स्टार्ट कितना हुआ, एंड कितने पे हुआ, टाइम डिफरेंस कितना आया, ये सारी चीज़ें, एग्जीक्यूशन कितना आया, कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, तो ये सारी चीज़ें आपको बना के दिखानी है। इसके बाद डीएफटी, आपका डीएफटी लेवल थ्री तक का, ये भी बहुत ही सिंपल है। किसका? रेलवे रिजर्वेशन सिस्टम का, पता ही है रेलवे रजिस्ट्रेशन सिस्टम हमने पढ़ रखा है, ठीक है, कैसे रिजर्वेशन करते हैं। तो सिंपली हमें क्या करना है, हमें एक डीएफडी बनाना है, डेटा फ्लो डायग्राम, ठीक है। तो उसके अंदर आपको पता ही है एंटिटी होती है, एंटिटी का रिलेशन होता है one to one, one to many, बहुत सारी चीज़ें हमने पढ़ रखी हैं, ठीक है। और तो ये भी आप कर सकते हो बहुत ईजिली। तो देखो सेट वन हो गया, अगर मैं इधर इसको डुप्लीकेट करता हूँ और यहाँ पर सेट वन की जगह मैं आप करता हूँ सेट नंबर थ्री, क्योंकि टू तो हमने देख लिया, ठीक है, सेट नंबर थ्री आ गया इसका। तो ये देखो ये थ्री नंबर का सेट है, क्या है इसमें आ गया भाई मल्टीप्लीकेशन ऑफ टू मैट्रिक्स, मैंने बताया था ना, मल्टीप्लीकेशन पूछ लेंगे आपसे ज़्यादा से और क्या करेंगे, और टेस्ट क्वेश्चन उसके टेस्ट केसेस पूछ लेंगे, ठीक है। सिंपल आपका मल्टीप्लीकेशन आ गया इसमें। तो ये भी बीस मार्क का क्वेश्चन, कुछ भी नहीं है, ये प्रोग्राम कुछ ज़्यादा तगड़ा प्रोग्राम है ही नहीं, ठीक है। सिंपल सी दो मैट्रिक्स है, मैट्रिक्स तो पता ही है ना, टू डायमेंशनल एरे होती है, टू डायमेंशनल एरे में क्या करना है, मल्टीप्लीकेशन लगाना है, ठीक है। अब इसके बाद एक और हम खोलते हैं, ठीक है, ये करते हैं स्टेम, अब हम थ्री को कर देते हैं अपना फोर, ठीक है। तो फोर्थ नंबर सेट में क्या पूछा गया देखते हैं। देखो भाई क्या निकालना है, इतना सिंपल क्वेश्चन, फैक्टोरियल निकालना है एक इनपुट का, ठीक है, जिसमें जो इंटीजर है वो क्या है, लेस देन टेन है, समझ गए। बहुत ही सिंपल वे में आपको बताया गया सब कुछ, ठीक है। तो आप सिंपली इसको क्या करो, इसको देखो, इसको पढ़ो, और ये यूआरएल जो मैंने आपको दे रखा है, इस यूआरएल से आप मॉडिफाई जैसी करोगे यूआरएल, आपको नया सेट मिल जाएगा, ठीक है। और सेट मिलने के बाद आपको पता है कि सारे सेट कर लो, पिछले सालों के सेट कर लो, काम खत्म। ये कब का है? ये जून 2023 का है, जून 2023 का पेपर है। अब देखो कैसे पता चला, आप यूआरएल कॉपी करो, एक आता है यूआरएल डिकोडर, ठीक है, यूआरएल डिकोडर मैंने सर्च करा गूगल पे और जस्ट सिंपल मैंने यूआरएल डिकोडर पे क्लिक कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने क्या करा, यहाँ पर इस यूआरएल को हमने पेस्ट कर दिया, ठीक है। यूआरएल पेस्ट करने पे जैसे डिकोड करोगे तो देखो आपको उसका प्रॉपर दिख रहा है आपको। देखो मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ ताकि आपको बहुत अच्छे से दिखे। इनकी देखो मतलब अरेंजमेंट कितनी अच्छी है, ठीक है। प्री क्वेश्चन मतलब previous year question, question paper क्या लिखा है, जून 2023, ठीक है। इसके बाद प्रैक्टिकल लैब, ठीक है। इसके बाद पीडीएफ वन, इसके बाद क्या लिखा है MCSL 217 set number four, ठीक है। तो सिंपली इनकी जो अरेंजमेंट इतनी अच्छी है कि आप इजीली ना उसको चेक कर सकते हो, ठीक है। अब मैंने सेट नंबर फोर दिखा दिया, एक सेट और होगा शायद सेट नंबर फाइव, वो भी दिखा देता हूँ मैं आपको, शायद बट चेक कर लेते हैं कि नहीं। मैंने फोर की जगह फाइव लिख दिया, ठीक है। क्या अवेलेबल है? नहीं है, मतलब चार ही सेट है आपके, ठीक है, अवेलेबल। अब देखो कईयों को ये भी डाउट है कि जो मैंने पिछला सेट शेयर करा था MCSL 216 का, तो देखो वो भी आप ऐसे ही खोल सकते हो। सिंपली क्या करना है, जैसे इसको मैंने डुप्लीकेट करा, ठीक है, डुप्लीकेट कर दिया। अब ये क्या था, MCSL 217 था, ठीक है। मैंने इसको चेंज करके 216 कर दिया, ठीक है, और एंटर कर दिया। तो देखो कौन सा पेपर खुलेगा, कौन सा प्रैक्टिकल खुलेगा, गेस करो। ये देखो भाई तुम्हारा DA and web designing lab का खुल गया है ना। मैंने क्वेश्चन पेपर कराया था, ठीक है। देखो यहाँ पर ही फ्रैक्शनल नैपसैक आया है, कौन से वाले सेट में, सेट नंबर वन में, जो मैंने एक बार फ्रैक्शनल नैपसैक मैंने खुद एक बार दोबारा कराया था, पिछला क्वेश्चन भी आपका फ्रैक्शनल नैपसैक का मैंने करवाया था, ठीक है। चलो दूसरा सेट देखते हैं, इसका क्या दूसरा सेट है, खुल जाएगा। चलो मैं इसमें सेट नंबर टू लिख के देखता हूँ, ठीक है। <coughs> सॉरी, तो सेट नंबर टू खोलने पे हाँ ये भी हमारा खुल गया। देखो ये जॉब एंड सीक्वेंसिंग का क्वेश्चन है एक छोटा सा, और एक क्या बबल सॉर्ट का इंप्लीमेंटेशन है। Set number two job and sequencing मैंने पढ़ाया हुआ है, आप ग्रीडी वाली मेरी video देखो जाके, वहां पर जॉब एंड सीक्वेंसिंग मैंने बहुत अच्छे से समझाया हुआ है। इसके बाद सेट नंबर थ्री देखते हैं। ये set number three Huffman coding, Huffman coding भी मैंने बहुत अच्छे से सिखाया हुआ है, कैसे इसका सॉल्यूशन निकालते हैं, कैसे करते हैं, ये आपको मतलब कराया हुआ है मैंने ग्रीडी वाली प्रॉब्लम में। आप एक बार जाके video देखना, आपको हफमैन प्रॉब्लम भी मिल जाएगी, हफमैन कोडिंग भी मिल जाएगी। इसके बाद ये क्या सॉर्टिंग एल्गोरिथम है, ठीक है, वही आपको सॉर्ट करना है एल्गोरिथम, ये देखो सारा मतलब लिखा हुआ है। इसके बाद अगर हम नेक्स्ट सेट पे जाते हैं, सेट नंबर फोर पे, मैंने इधर फोर लिख दिया सेट नंबर, हाँ यही क्वेश्चन हमने डिस्कस करा था, मतलब ये सेट नंबर फोर था आपका जो हमने डिस्कस करता, याद है? सॉल्यूशन इसका निकालता फर्स्ट क्वेश्चन का, और साथ ही साथ मैंने ये मर्ज सॉर्ट वाला भी कराया नहीं है, ये भी मैं करा दूंगा। सिंपल है मर्ज सॉर्ट, मर्ज सॉर्ट आपको पता ही है क्या प्रॉब्लम होती है, कैसे इंप्लीमेंट करते हैं, ये सब मैं करवा दूंगा आपको, कोई दिक्कत नहीं है। आप कमेंट करो अगर आपको जिस जिस क्वेश्चन का सॉल्यूशन चाहिए ना, आप कमेंट कर दो मुझे इस पेपर का, इस क्वेश्चन का ये सॉल्यूशन चाहिए, मेरे को मिल नहीं रहा है, तो मैं उसको कोशिश करूंगा बना दूं, मेरे पर टाइम हुआ तो मैं आपको बना दूंगा, ठीक है। इसके बाद अगर सेट नंबर फाइव है आपका, नहीं है, चलो सेट नंबर फाइव इसमें होगा ही नहीं, ठीक है, एक बार देखते हैं। अब देखो मैं इधर क्या करता हूँ, चलो एक एक्सपेरिमेंट करते हैं छोटा सा। दो हज़ार तेईस की जगह मैं दो हज़ार बाईस लिख दूँ तो क्या होगा, गेस करो ना, ये अवेलेबल ही नहीं है, ठीक है। तो मतलब जो जो फाइल अवेलेबल है वो आपको दिख रही है, जो अवेलेबल नहीं है उसमें आपको एरर मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया total experiment with URLs plus हमने डिस्कस कर लिया क्वेश्चन पेपर। ध्यान रखना दस मार्क्स तो आपके वाइवा के रहेंगे ही रहेंगे, बीस बीस मार्क के दो क्वेश्चन रहेंगे। पहला क्वेश्चन में आपको प्रोग्राम बनाया जाएगा सी लैंग्वेज का। बाकी आप ये क्वेश्चन का देखो मैंने यहाँ पर लिंक डाल दिया है, इस लिंक को आप कॉपी करके एक्सपेरिमेंट कर सकते हो बहुत ईजिली। इस पूरी फाइल का मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है, वहाँ से जाके आप इसको देख सकते हैं। अगर इसका सॉल्यूशन चाहिए, क्वेश्चन का सॉल्यूशन चाहिए, आप मुझे कमेंट कर दो, ठीक है, मैं आपको इसका सॉल्यूशन निकाल के दे दूंगा, ठीक है। तो ये सब मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर दिया, डिस्कशन हो गया हमारा इसके ऊपर, ठीक है। तो होप आपको video पसंद आई है, लाइक शेयर जरूर करना, सब्सक्राइब जरूर करना यूट्यूब चैनल को। आने वाली video नेक्स्ट सेमेस्टर की भी video में आपको अपडेट मिल जाएगी, ठीक है। इसकी फटाफट से इसको देख लेना, समझ लेना, और मिलते हैं हम नेक्स्ट video में, तब तक के लिए thank you.